Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे मूंग दाल की इंस्टेंट kachori. मूंग दाल की kachori जब भी हम बनाते हैं तो दाल को हमें पाँच से छः घंटे पहले भिगोना पड़ता है, उसके बाद हम ये kachori बनाते हैं। लेकिन आज हम बिना मूंग दाल भिगोए ये kachori बनाएँगे और फिर भी इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। जैसे आप मूंग दाल भिगो कर बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसका टेस्ट आता है। ये खाने में बहुत ही खस्ता और टेस्टी होती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे तो इसके लिए इस परात में मैंने डेढ़ कप जितना मैदा डाला है। अब इसमें हम एक चम्मच जितना नमक ऐड करेंगे और मोइन के लिए इसमें तीन बड़े चम्मच जितना तेल डालेंगे। सब कुछ अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटे में अच्छे से मुट्ठी बननी चाहिए, उतना हमें इसमें तेल डालना है। और अगर आपको देसी घी मेल्ट करके डालना हो तो भी आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन घी आपको मेल्ट करके ही डालना है। तो ये देखिए आटे में बहुत ही अच्छे से मुट्ठी बन रही है मतलब कि मोइन परफेक्ट है। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा कड़म, कड़क आटा गूंद लेंगे। आटा ना ही ज़्यादा सॉफ्ट और ना ही ज़्यादा कड़ा वैसा गूंदना है। मैंने यहाँ पे आटा गूंद लिया है और इसे थोड़ा सा मसल भी लिया है। आटा एकदम ज़्यादा हार्ड नहीं है और ना ही एकदम सॉफ्ट है। तो अब इसके ऊपर हम प्लेट ढक देंगे और इसे रेस्ट दे देंगे, तब तक हम kachori के लिए स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए एक पैन में हम आधे कप जितनी पीली मूंग दाल ऐड करेंगे। मूंग दाल को मैंने अच्छे से गीले कपड़े से पोंछ लिया था, उसके बाद मैंने इसे 10 मिनट पंखे के नीचे रख दिया था तो ये एकदम ड्राई हो गई है। अब इस मूंग दाल को हम हल्का सा कलर चेंज होने तक भूनना है। कंटिन्यूस इसे चलाते जाएँगे ताकि ये नीचे से जले नहीं। मूंग दाल को हमें कंटिन्यूस चलाते हुए तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे और इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए तब तक इसे भूनना है। एकदम ज़्यादा लाल कलर भी नहीं आने देंगे। तो अब इस दाल को हम टोटली ठंडा होने देंगे और फिर मिक्सी में पीसकर पाउडर बनाएँगे। मूंग दाल को मैंने मिक्सी में पीसकर हल्का दरदरा पाउडर बना लिया है। ये देखिए एकदम ज़्यादा बारीक नहीं पीसा है। तो अब इस पैन में हम दो बड़े चम्मच जितना तेल डाल देंगे। अब तेल के अंदर हम जो मूंग दाल का पाउडर पीस के रखा था वो ऐड कर देंगे। अब धीमी आंच पे हमें इसे दो से तीन मिनट तक भुनना है। कंटिन्यूस चलाते जाएँगे इसे। आप देख सकते हैं मूंग दाल को मैंने सिर्फ दो मिनट तक ही भुना है। हमने पहले से मूंग दाल भुनी थी इसलिए ज़्यादा नहीं भुनेंगे। तो अब हम इसमें एक बड़े चम्मच जितनी सौंफ और एक बड़े चम्मच जितने सूखे धनिया दोनों को मैंने मिक्सी में छोटे वाले जार में हल्का दरदरा पीस लिया है, वो ऐड किया है। एक चम्मच जितना हम तीखे लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे।
आधा चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। गरम मसाला डालेंगे आधा चम्मच, ये होममेड है। डेढ़ चम्मच जितनी मैंने चीनी डाली है और आमचूर पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। सब कुछ अब अच्छे से मिक्स करके हम दो मिनट तक इस मसाले को भूनेंगे स्लो फ्लेम पे। दो मिनट मसाले भूनने के बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा कप जितना पानी डाल रही हूँ इसमें। और अच्छे से इसे मिक्स करके जब तक ये सारा मॉइस्चर चला ना जाए तब तक हमें पकाना है। शुरू में जब हम पानी डालेंगे तो ये मिक्सचर इकट्ठा हो जाएगा और पैन छोड़ने लगेगा, लेकिन जैसे जैसे हम भूनेंगे वैसे वो अलग होता है। तीन से चार मिनट बाद अब हमारा स्टफिंग तैयार हो गया है। शुरू में जब हम पानी डालते हैं तो ये गाढ़ा होकर इकट्ठा हो जाएगा, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि एकदम अलग अलग हो गया है। तो अब इस स्टफिंग को हम ठंडा कर लेते हैं। हमारे आटे को भी अब बहुत ही अच्छे से रेस्ट मिल गया है तो इसे थोड़ा सा हम मसल लेते हैं। अब हम इसमें से मीडियम साइज़ की लोइयाँ बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह की हमें सारी लोइयाँ बनाकर रेडी कर लेनी है। मीडियम साइज़ की मैंने टोटल छः लोइयाँ बनाई है। अब हमारा स्टफिंग भी बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। स्टफिंग को मैंने हाथों से मसल कर एकदम अलग अलग कर लिया है और ये एकदम ड्राई भी है, आप देख सकते हैं। तो अब इसमें से हम नींबू साइज़ के गोल बॉल्स बना लेंगे। इस तरह के सारे बॉल्स बना के हम तैयार कर लेंगे। इतने स्टफिंग में टोटल छः बॉल्स बने हैं। तो अब हम एक आटे की लोई उठाएँगे और उसे हाथों से इस तरह से चपटा करेंगे। ये जो मेज़रमेंट है वो छः kachori के लिए परफेक्ट है। स्टफिंग और आटा दोनों बराबर है, कुछ भी ना कम पड़ेगा और कुछ भी ना ज़्यादा पड़ेगा। अब एक स्टफिंग का बॉल हम लोई के अंदर रखेंगे और उसे इस तरह से सील कर लेंगे, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। अब जो ऊपर का एक्सेस पार्ट है उसे हम तोड़ लेंगे हाथों से। फिर से इसे हम अच्छे से सील कर लेंगे। एकदम अच्छे से हमें kachori को सील करना है ताकि तेल में फ्राई करते वक्त ये बिल्कुल भी खुले नहीं। अब हम इसे दो हथेलियों के बीच रख के चपटा कर लेंगे और इसी तरह से हम बाकी की सारी कचौरियाँ रेडी कर लेंगे। ये देखिए सारी कचौरियाँ मैंने बना ली हैं। अब हम इसे तेल में फ्राई कर लेते हैं। अब kachori को हम तेल में फ्राई करेंगे तो तेल में थोड़ा सा आटा डाल के हमें चेक करना है। अगर वो ऊपर नहीं आ रहा है और बस हल्के हल्के बबल्स उठ रहे हैं मतलब कि तेल का टेम्परेचर परफेक्ट है। तेल अगर एकदम ज़्यादा गर्म होगा तो कचौरियाँ डालते ही लाल हो जाएगी और फिर अंदर से आटा कच्चा रह जाएगा। तो यहाँ पे मैं टोटल तीन कचौरियाँ ऐड कर रही हूँ। अब इसे हम स्लो फ्लेम पे फ्राई होने देंगे।
तीन से चार मिनट बाद आप देख सकते हैं कि हमारी सारी कचौरियाँ अच्छे से फूल गई है तो इसे अब पलटा देंगे। तेल में डाल के तुरंत ही हमें कचौरियाँ नहीं पलटानी है, तीन से चार मिनट उसे होने देना है, उसके बाद हम बीच बीच में पलटा के इसे फ्राई होने देंगे। टोटल 12 से 15 मिनट बाद अब हमारी कचौरियाँ अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं तो इसे बाहर निकाल लेंगे। सारी कचौरियाँ मैंने फ्राई कर ली है, ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूली है और ये बहुत ही क्रिस्पी भी हुई है। आप इसे इमली की खट्टी मीठी चटनी या केचप के साथ खा सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी मूंग दाल की इंस्टेंट कचौरियाँ बनके तैयार है। इन कचौरियों को पूरी तरह से ठंडा होने के बाद आप एयरटाइट कंटेनर में भरकर पूरे एक वीक तक स्टोर कर सकते हैं। तो जब भी आपको मूंग दाल की कचौरियाँ खाने का मन हो तो आप इंस्टेंट ये बनाकर खा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू वाला बेल आइकन भी दबाएँ ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.